हेलो गाइस, अगर आपको कुछ इस तरह अमाउंट यूटिलाइज्ड करके देखने को मिल रहा है तो इसके पीछे का वजह क्या, आपको डरने की कोई बात नहीं, अभी मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। अगर आपने कोई ट्रेड लिया है तो उसको अमाउंट यूटिलाइज करके देखने को मिलेगा, या फिर आपने ट्रेड लिया है उसमें प्रॉफिट कमाया है तो उस वक्त भी जो है अगर आपने इतना प्रॉफिट कमाया 1200 तो ये आपको अमाउंट यूटिलाइज में देखने को मिलेगा। और अगर आपने लॉस किया है और 1200 का लॉस किया है तो तब भी जो है यहाँ पर अमाउंट यूटिलाइज करके आपको देखने को मिलेगा। यानी कि अगर आपको प्रॉफिट हो या फिर लॉस हो वो जो है यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिलेगा। सो, इसमें अगर हम देखें तो ये हम विड्रॉ कर सकते हैं क्या, तो इसको हम विड्रॉ नहीं कर सकते अभी के फ़िलहाल वक्त में। अगर आपने प्रॉफिट कमाया बारह सौ रुपया तो आप तुरंत ही इसको विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसका वजह यह है कि सेटलमेंट होने के लिए टाइम लगता है एक दिन का। तो ये बारह सौ रुपया प्रॉफिट तो कमा लिया है, बट आज के दिन आप विड्रॉ नहीं कर सकते। अगर ये समझ लीजिए लॉस हो जाता है तो यहाँ पर मेरा इनिशियल बैलेंस जो है वो दस हज़ार रुपया था, दस हज़ार में जो है बारह सौ रुपया प्रॉफिट हुआ तो यहाँ पर ग्यारह हज़ार दो सौ रुपया प्रॉफिट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वही अगर मेरा यहाँ पर लॉस होता बारह सौ रुपया तो यहाँ पर अवेलेबल मार्जिन में जो है यहाँ पर बारह सौ रुपया माइनस हो जाता दस हज़ार से, और यहाँ पर बारह सौ ही देखने को मिलता अगर मेरे को लॉस भी होता तो। तो यहाँ पर पर सपोज आपने प्रॉफिट कमाया है तो ये आपको मिलेगा ही मिलेगा, आप टेंशन मत लीजिए। अगर आप एक ट्रेड लेके आपने option trading किया है और उसमें जो है आपको बारह सौ रुपया प्रॉफिट हुआ है तो उसमें से जो है चालीस से पचास रुपया जो है ब्रोकरेज चार्जेस और अदर चार्जेस के साथ जो है पचास रुपया तक आपका जो है कट जाएगा। इसमें आपको ग्यारह ग्यारह सौ पचास रुपया जो है आपको आपके अकाउंट में जो है ऐड होगा, नेक्स्ट डे यहाँ पर ऐड होगा। तो यहाँ पर ये अभी ऐड नहीं हुआ है, बट ये कल जो है वो ऐड हो जाएगा। तो सेटलमेंट के लिए एक दिन का टाइम लगता है, जिसकी वजह से यहाँ पर ऐड नहीं हुआ है। I hope so ये समझ गए हैं कि लॉस हुआ है तब भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। लॉस हुआ तो यहाँ पर सपोज पर सपोज हम समझ लीजिए बारह सौ रुपया लॉस हुआ है तो एक्स्ट्रा पचास रुपया जो है वो चार्जेस के साथ जो है बारह सौ पचास रुपया आपके अकाउंट से जो है कट जाएंगे। ये आप लिख के रख लीजिए अगर आप एक ही ट्रेड में बारह सौ रुपया लॉस करते हैं। तो एक ट्रेड में जो है आप बाय एंड सेल करते हैं तो उस वक्त जो है पचास रुपया लगते हैं। अगर आप समझ लीजिए दस ट्रेड लेते हैं तो दस मतलब पाँच सौ रुपया आपको चार्जेस ही कटेंगे। I hope so समझ गए। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा।